अपने business ko famous करने के लिए और बिजनेस की अच्छी ग्रोथ के लिए बिजनेस की मार्केटिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आजकल आपको बिजनेस की मार्केटिंग करने के लिए बहुत सारे टूल्स, टिप्स और ट्रिक्स मिल जाएंगे, जिनमें से कुछ एक टूल्स पेड हैं और कुछ एक फ्री। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी android application के बारे में बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप अपने बिजनेस की सोशल मीडिया मार्केटिंग बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों, सोशल मीडिया मार्केटिंग बिजनेस की मार्केटिंग करने का एक नया तरीका है जिसकी मदद से आप अपने बिजनेस की रीच बढ़ा सकते हैं, अपने कस्टमर तक बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से पहुँच सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से एक प्रोफेशनल विजिटिंग कार्ड बना सकते हैं और किस तरीके से उस विजिटिंग कार्ड से अपने सोशल मीडिया मार्केटिंग कर सकते हैं अपने बिजनेस की, और बिजनेस को बहुत ज़्यादा फेमस कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा पॉपुलर कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और इसी तरह की बहुत सारी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको उस android application के बारे में बताने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और आपको बता देता हूं कि आप किस तरीके से अपने बिजनेस के लिए एक प्रोफेशनल विजिटिंग कार्ड बना सकती हैं और उससे अपने बिजनेस की सोशल मीडिया मार्केटिंग करके अपने बिजनेस को बहुत ज़्यादा फेमस कैसे कर सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम पहुँच गए हैं अपने मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड प्ले स्टोर के अंदर। तो यहाँ पर आपने टाइप कर लेना है बिजनेस कार्ड मेकर। यहाँ पर आप विजिटिंग कार्ड मेकर भी टाइप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर बहुत सारी android application मिल जाएंगी, लेकिन उन सब में से आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है क्योंकि इसका इंटरफेस बहुत ही ज़्यादा ईजी है और इसको इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए, मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है। सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं और जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्रिएट, डाउनलोड, सेव्ड, प्रोफाइल जैसी ऐसी कुछ ऑप्शन मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपने सबसे पहले क्रिएट पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्रिएट पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर बहुत सारे डिज़ाइन मिल जाएंगे, बहुत सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे। इनमें से आपको जो भी टेम्पलेट पसंद हो उसको आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपने ध्यान में रखना है यहाँ पर आपको बहुत सारे प्रो टेम्पलेट भी मिलते हैं और यहाँ पर आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे फ्री टेम्पलेट भी मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप कोई भी फ्री टेम्पलेट जो है उसको सिलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए मुझको ये वाला टेम्पलेट बहुत ज़्यादा पसंद है तो आपके सामने इस तरीके का एक डिज़ाइन ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इसके अंदर आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर इसकी फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों की ही ऑप्शन मिल रही है। आप इसकी बैक साइड भी चेंज कर सकते हैं और बैक साइड पर भी कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हैं और फ्रंट साइड को भी आप अच्छे तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इसकी बैकग्राउंड चेंज करना चाहें तो यहाँ से इसकी बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी अच्छी बैकग्राउंड मिल रही है। आपको जो भी बैकग्राउंड यहाँ से पसंद हो उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं।
तो इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आप टेक्स्ट अगर चेंज करना चाहते हैं तो कोई भी टेक्स्ट आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको हर तरीके का सोशल मीडिया आइकन मिल जाएगा। आप यहाँ पर आइकन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे आइकन मिल जाएंगे। आप उन आइकन को भी अपने जो डिज़ाइन के अंदर यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको नीचे शेप्स मिल जाएंगी, आप शेप को भी इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पर लोगो को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन सभी ऑप्शन को आपने किस तरीके से इस्तेमाल करना है, चलिए एक एक करके जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप अपनी कंपनी का नाम लिख सकते हैं, आपका जो भी बिजनेस है उसका नाम लिख सकते हैं, उसके नीचे उसकी आप टैगलाइन लिख सकते हैं। यहाँ पर आप अपना नाम लिख सकते हैं और अपनी जो पोजीशन है उसको भी लिख सकते हैं। तो चलिए एक एक करके जान लेते हैं कि किस तरीके से आप इस टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने जिस भी टेक्स्ट को एडिट करना है उसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पर आपको एक एडिट टेक्स्ट की ऑप्शन मिल जाएगी। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक इस तरीके का बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपनी कंपनी का नेम टाइप कर लीजिएगा और नेम टाइप करने के बाद उसको आप अप्लाई कर दीजिएगा। तो सपोज कर कि आपकी एक ट्रैवल एजेंसी है और आप अपनी ट्रैवल एजेंसी के लिए एक बिजनेस कार्ड बना रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं ट्रैवल एजेंसी का नाम टाइप कर देता हूँ। दोस्तों टेक्स्ट को टाइप करने के बाद जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपका जो टेक्स्ट है वो टाइप हो जाएगा। अब अगर आप टेक्स्ट को मूव करना चाहते हैं लेफ्ट या राइट, तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रही है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप टेक्स्ट को लेफ्ट या राइट मूव कर सकते हैं। तो अब अपने टेक्स्ट को अच्छी लुक देने के लिए यहाँ पर आप टेक्स्ट को फॉर्मेट भी कर सकते हैं। यहाँ तो सबसे पहले यहाँ पर आप अपने टेक्स्ट को स्टाइल देने के लिए यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे फ्री फॉन्ट स्टाइल मिल जाएंगे, उनमें से आपको जो भी फॉन्ट स्टाइल अच्छा लगे उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो मान लीजिए मुझे ये वाला फॉन्ट स्टाइल अच्छा लगा, मैंने इसको इस्तेमाल कर लिया है। उसके बाद आप टेक्स्ट को एडजस्ट कर लीजिएगा। इसके इसी तरह से आप अपने फॉन्ट के जो और भी बहुत सारी ओपेसिटी चेंज कर सकते हैं, इसका जो कलर है उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसका कलर चेंज कर लिया है और जैसे ही मैं इसको अप्लाई करूँगा हमारा जो कलर है उसका फॉन्ट का जो चेंज हो गया है। और इसी तरह से आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि अगर आप अपने टेक्स्ट के ऊपर किसी तरह की कोई स्ट्रोक लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर स्ट्रोक लगा सकते हैं और स्ट्रोक का साइज़ जो है उसको भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट से रिलेटेड जितना भी काम है वो आप यहाँ से बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका टेक्स्ट रिलेटेड काम जो है वो ख़त्म हो जाए तो आप दोबारा से अपने मेन मेन्यू में आ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप किसी भी तरह की कोई शेप भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप बिजनेस कार्ड के अंदर किसी भी तरह की कोई शेप ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर शेप के ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ से उसका साइज़ जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं इसका साइज़ जो है वो कम कर देता हूँ और इसको एडजस्ट कर लेता हूँ, मैनुअली एडजस्ट कर लेते हैं। इसका हम कलर भी चेंज कर सकते हैं। कलर चेंज करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और आप देख सकते हैं कि इसका हमने कलर जो है वो चेंज कर लिया है। आप इसको कहीं पर भी एडजस्ट कर सकते हैं, जो भी स्पेस आपको अच्छी लगी उसके ऊपर आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं और इसका साइज़ जो है वो भी बड़ा छोटा कर सकते हैं, अपनी मर्जी के हिसाब से इसका साइज़ जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक लोगो मिल जाएगा। मान लीजिए आप इस लोगो को चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर लोगो चेंज करने की भी ऑप्शन मिल जाएगी। अब अगर आपके पास पहले से ही अपनी कंपनी का कोई लोगो बना हुआ है तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी से उस लोगो को चेंज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पर बहुत सारे फ्री जो लोगो मिल रहे हैं उनमें से कोई भी लोगो पसंद है, तो मान लीजिए मुझको ये वाला लोगो पसंद है और मैं पुराने लोगो को डिलीट करना चाहता हूँ तो उसको मैं डिलीट कर दूंगा और इसको यहाँ पर लगा दूंगा। इसका साइज़ हम चेंज कर लेंगे। साइज़ चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रही है, इसको आप हम किसी भी तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने एक बहुत ही अच्छा जो है डिज़ाइन तैयार कर लिया है कुछ ही मिनट के अंदर। तो दोस्तों ये तो थी हमारे बिजनेस कार्ड की फ्रंट साइड। आप इसकी बैक साइड को भी एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप बैक साइड पर क्लिक कीजिए, उसी तरीके से आप यहाँ पर टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं और अगर आप किसी तरीके का लोगो लगाना चाहते हैं या फिर शेप लगाना चाहते हैं तो यहाँ से आप लगा सकते हैं। मैं दोबारा से फ्रंट साइड पर चल जाता हूँ। जैसे ही आपका बिजनेस कार्ड जो है तैयार हो जाए, यहाँ पर आपको एक डाउनलोड की ऑप्शन मिलती है। जैसे ही आप इस डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसकी डाउनलोड फ्रंट साइड और डाउनलोड बैक साइड पर क्लिक करने के बाद इसकी फ्रंट और बैक साइड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं जल्दी से एक प्रोफेशनल विजिटिंग कार्ड तैयार कर लेता हूं और आपको उसका प्रीव्यू दिखा देता हूं। एक बिजनेस कार्ड तैयार करने के बाद जैसे ही आप उसको सेव कर लेंगे तो आपको यहाँ पर डाउनलोड ऑप्शन में जाना पड़ेगा। डाउनलोड ऑप्शन के अंदर आपके द्वारा तैयार किए गए जो बिजनेस कार्ड है वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक प्रोफेशनल विजिटिंग कार्ड तैयार कर लिया है। अब हम बात करते हैं कि आप इस बिजनेस कार्ड को किस तरीके से दूसरे लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं, सोशल मीडिया मार्केटिंग इस बिजनेस कार्ड की मदद से किस तरीके से कर सकते हैं। आप सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप चाहें तो इस बिजनेस कार्ड को प्रिंट भी करवा सकते हैं। ये काफी हाई क्वालिटी का बिजनेस कार्ड है। इसी के साथ आपको यहाँ पर एक शेयर करने के लिए ऑप्शन मिल रही है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आप इसको किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं और इसको प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आप इस छोटी सी ऐप से अपने बिजनेस की प्रमोशन कैसे कर सकते हैं, अपने business ko famous kaise kar सकते हैं। तो मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल बताने जा रहा हूं, आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। तो आपने ऐसा बहुत बार देखा होगा कि आप जब भी किसी बड़े स्टोर के अंदर शॉपिंग करने जाते हैं तो वहां पर शॉपिंग करने के बाद वो आपसे आपकी कुछ एक बेसिक डिटेल लेते हैं, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, इस तरह से वो छोटी छोटी डिटेल्स आपसे ले लेते हैं और उन डिटेल को वो अपनी मार्केटिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल बताने जा रहा हूँ। तो जैसे ही आप किसी स्टोर के अंदर जाएंगे वो आपका बर्थडे पूछ लेंगे, आपका मोबाइल नंबर पूछ लेंगे और आपका नाम पूछ लेंगे और जिस दिन भी आपका बर्थडे होगा वो आपको स्पेशल फ़ोन करके वो आपको विश करेंगे। और इसके अलावा किसी भी फेस्टिवल जैसे कि दशहरा, दिवाली या फिर किसी भी तरह का कोई त्यौहार है या फिर एक नया साल शुरू होता है, वो अपने कस्टमर को फ़ोन करके उनको विश जरूर करते हैं। दोस्तों इस तरह से करने से वो एक तीर से दो निशाने लगा लेते हैं। पहला बात, वो आपको विश भी कर देंगे, दूसरी बात वो अपने बिजनेस की प्रमोशन भी कर लेते हैं और फ्री में मार्केटिंग भी कर लेते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इस ऐप की मदद से आप कैसे अपनी बिजनेस को प्रमोट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने इस बिजनेस कार्ड के दो पार्ट मिलते हैं, एक है फ्रंट साइड, एक है बैक साइड। दोस्तों फ्रंट साइड के ऊपर आप जो अपने बिजनेस के बारे में डिटेल दीजिए, अपना मोबाइल नंबर दीजिए और इस बिजनेस कार्ड की जो बैक साइड है अपने कस्टमर के लिए जो एक कुछ एक विश लिख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई कस्टमर आया, आप उस कस्टमर का फ़ोन नंबर ले लीजिए, उसका आप नाम पूछ लीजिए, इसके अलावा उसकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको पूछ लीजिए और अपने पास एक डेटाबेस तैयार कर लीजिए। और जैसे ही आपके डेटाबेस तैयार हो जाए आप अपने कस्टमर्स को किसी भी स्पेशल दिन पर आप अपने कस्टमर के साथ अपने इस बिजनेस कार्ड को शेयर कर सकते हैं। शेयर करने के लिए दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ, आपको बहुत सारे चांसेस मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों इंडिया एक ऐसी कंट्री यहाँ पर लगभग हर एक मंथ में कोई ना कोई फेस्टिवल होता है। तो यहाँ पर इस बिजनेस कार्ड की बैक साइड पर आप ग्रीटिंग लिख सकते हैं और अपने कस्टमर के साथ अपने इस बिजनेस कार्ड को शेयर कर सकते हैं। दोस्तों इसके साथ आपके दो काम हो जाएंगे। सबसे पहली बात यह है कि आप अपने कस्टमर को विश कर देंगे, उसको आप ये याद भी करवा देंगे कि कभी ना कभी उन्होंने आपकी शॉप से शॉपिंग की थी। तो अगर आप इस तरीके से अपने कस्टमर्स को उनके स्पेशल दिन पर विश करेंगे, ग्रीटिंग सेंड करेंगे, तो आपके जो कस्टमर्स हैं उनके माइंड में आपका जो बिजनेस का नाम है वो याद रहेगा और इस बात की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि वो बार बार आपके बिजनेस को, आपकी कंपनी को, आपकी शॉप को विजिट करेंगे। तो दोस्तों ये एक बहुत ही सिंपल और इजी तरीका है अपने बिजनेस की फ्री में मार्केटिंग करने के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी और हमारा आइडिया भी पसंद आया होगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए skill teacher. नमस्कार।